तो गाइज बात करने वाले हैं one U I six point one update के बारे में। ये जो अपडेट है वो सैमसंग गैलेक्सी स्मार्टफोन के अंदर कब तक यहाँ पर रिलीज किया जाएगा और एक आपको बैड न्यूज़ है वो भी बताने वाला हूँ कि ये जो गैलेक्सी एआई के फीचर्स हैं वो आपको काफ़ी कम गैलेक्सी स्मार्टफोन है उनके अंदर देखने को मिलेंगे। मतलब कि one U I six point one का अपडेट तो आ जाएगा लेकिन उसके जो गैलेक्सी एआई के फीचर्स हैं वो आपको नहीं मिलेंगे। पूरा मैटर क्या है वीडियो में आगे बात करेंगे। वीडियो आपको पसंद आती है आप लोग वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लेना ताकि फ्यूचर में जैसे कोई बड़ा अपडेट आता है तो वीडियो आपको हमारे चैनल पे देखने को मिल जाएगी और आप लोग हमारा सैमसंग का जो टेलीग्राम चैनल है उसको यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हो। सबसे पहले जो बैड न्यूज है उसी के बारे में यहाँ पर बात कर लेते हैं। तो गाइस आप लोगों को ये चीज तो पता ही होगी कि यहाँ पर आप लोगों को गैलेक्सी एआई के फीचर्स हैं वो देखने को मिलेंगे, जिसके अंदर आपको तीन से चार नए फीचर्स हैं वो यहाँ पर बताए गए थे। Click to search, live translate, note assist और ये फोर्थ वाला। तो ऐसे कुछ फीचर्स हैं वो यहाँ पर कंफर्म तो हो चुके हैं गैलेक्सी S23 ultra smartphone के लिए। ये है S24 Ultra, इसके अंदर तो ये सारे फीचर्स हैं वो आपको पहले से मतलब कि प्री इंस्टॉल्ड है वो देखने को मिले थे। S23 Ultra के अंदर अभी अपडेट आना बाकी है, उसके बाद में पता चलेगा कि फीचर्स हैं वो यहाँ पर आएंगे या फिर नहीं। तो कमिंग सून है वो तो यहाँ पर मेंशन करके रखा है, लेकिन S23 Ultra जो कि S24 Ultra से एक साल पहले यहाँ पर डिवाइस लॉन्च हुआ था और उससे भी पहले S22 Ultra device है वो लॉन्च हुआ था, उसके अंदर अभी तक ये चीज है ना वो कंफर्म नहीं हुई है कि आपको गैलेक्सी एआई के फीचर्स मिलेंगे या फिर नहीं, क्योंकि डॉट डॉट है ना वो यहाँ पर लगा दिया गया है। तो ये चीजें है ना वो यहाँ पर बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। आप लोग खुद ही समझ सकते हो S22 Ultra Samsung का एक टाइम पे फ्लैगशिप स्मार्टफोन है और इसके अंदर अभी भी अपडेट्स आना बाकी है, जैसे कि android 15 का अपडेट आना बाकी है और android 16 का भी अपडेट आना बाकी है। तो इसके अंदर ही जब ये लोग ये वाले फीचर्स हैं गैलेक्सी एआई के वो यहाँ पर प्रोवाइड नहीं कर रहे हैं, तो सैमसंग के जो बजट वाले स्मार्टफोन है ना जैसे कि A series, F series, M series, उसके अंदर तो कोई भी चांस नहीं है कि ये वाले फीचर्स हैं वो हम लोगों को देखने को मिल जाए। अब देखने वाली बात है ना वो यहाँ पर ये रहती है कि Samsung Galaxy S21 FE जो कि इतना इनका फोन है ना वो यहाँ पर सेल हुआ है और उसके बाद में जो अभी लेटेस्ट आया S23 FE उसके अंदर ये वाले फीचर्स हैं वो यहाँ पर मिलते हैं या फिर नहीं। तो यही एक छोटी सी न्यूज है वो आपके साथ में शेयर करनी थी और आप लोगों को ये जानना है कि आपके स्मार्टफोन के लिए अपडेट है वो कब तक देखने को मिलेगा। तो नीचे अपनी डिवाइस का नेम है वो यहाँ पर कमेंट कर देना और आप लोग इसी टाइप की वीडियो देने, देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और यहाँ पर वीडियो को भी लाइक कर देना। मैं मिलता हूं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।